महाराज आज ये काम मैंने दोबारा किया, यही काम मैं करता हूँ, यहाँ आता हूँ, इस संदूक में झाँक कर देखता हूँ, फिर वापस जाता हूँ। इस संदूक में क्या है झाँक कर देखना? बोले आप भी देखिए। राजा देख, सुल्तान देखता है तो उसमें एक फटा पुराना कोट है। इस कोट को क्यों देख रहा हूँ? तो उसने कहा कि मैं इस नगर में आया था तब मेरी हालत ये थी, मेरे पास कोई प्रॉपर्टी नहीं थी, ये एक फटा पुराना कोट था जाड़े से सुरक्षा के लिए, उसको पहन के मैं आया था। आज मैं आपकी कृपा से यहाँ तक आया हूँ, यहाँ तक आया हूँ तो मेरे दिमाग में ये वैभव चढ़ न जाए और मेरी मति भ्रष्ट न हो, इसलिए मैं रोज आता हूँ, इस फटे पुराने कोट को देखता हूँ कि हालात वैसे भी थे, उन हालातों से पार जिन बातों के भरोसे हम यहाँ तक आए उसको सुरक्षित रखना है। ये समृद्धि के परिणाम से बचने का उपाय है। और मैं समझता हूं कि डॉक्टर सूरज प्रकाश की जन्म शताब्दी का निर्णय Bharat Vikas Parishad ने इसलिए किया है। एक संगठन के बीज रूप होकर उसकी सारी बातों का निर्धारण करना, लिखित नहीं बताना, करना, और जो किया गया वो लिख बन जाती है, जो किया गया वही बताया जाता है। ऐसा जीवन भारत विकास के परिषद, Bharat Vikas Parishad के इतिहास में उनका वो इस संगठन के मूल में जैसे रचा पचा जीवन है। और इसलिए हम थोड़ा विचार करें कि ये सारा परिश्रम उन्होंने क्यों किया। वो एक अच्छे प्रतिष्ठित डॉक्टर थे, आराम से जिंदगी काट सकते थे, अपनी कमाई कर सकते थे, लेकिन ये सब करने की उनको आवश्यकता क्या थी? तो पहली तो बात है कि उन्होंने अपनी प्रसिद्धि के लिए किया नहीं। मुझे पता नहीं दिल्ली में भी अब तो उनकी समकालीन पीढ़ी तो बहुत कम रह गई होगी, बचपन में उनको देखा ऐसे लोग भी अभी कम होंगे। तो ये जन्म शताब्दी वर्ष मनाने के पहले कितने लोग दिल्ली के उनका नाम जानते होंगे, मैं नहीं जानता, बहुत कम होंगे ऐसा मेरा अनुमान है। तो कोई प्रसिद्धि का वगैरह मामला नहीं था, अहंकार की तृप्ति नहीं थी, कुछ भी नहीं था। और सारा काम जीवन भर किया है तो घर का खाकर समाज का काम किया है। तो ये क्यों किया होगा? तो उसका एक ही कारण है, अपनापन। सेवा सेवा हम करें जब से, तो सेवा क्यों होती है? जो अपनेपन के कारण होती है वह सच्ची सेवा है।
लगता है कि सेवा करनी चाहिए। जो दुख में है वो भी मेरा है, वो मेरा ही है। वो दुख में और मैं सुख में कैसे रहूं? कहीं कोई अभाव है तो मेरे जीवन में भी अभाव है। वो वो अभाव कहीं और है ऐसा नहीं, वो मेरे जीवन में ही वही अभाव है। उसको पूरा किए बिना मेरा जीवन पूर्ण नहीं होगा। यह संवेदना जो मनुष्य की मनुष्यता का परिचायक है, वो फूट पड़ती है। हृदय की व्यथा जो उत्पन्न होती है दूसरों का दुख देखकर, वही सेवा भाव बनकर फूट निकलती है, कृति में परिवर्तित होती है। ऐसी एक स्वाभाविक सेवा उनके हाथ से जीवन भर हुई। बिल्कुल देश विभाजन की परिस्थिति में गुंडों की दंगों से उस त्रासदी में पीड़ित तो लोगों को सुरक्षित Bharat लाना, उनकी सेवा करना, यहां से लेकर तो भारत विकास के प्रारंभ में नागरिक समिति बनाकर चीन के आक्रमण के प्रतिकार में जो जो नागरिकों ने करना आवश्यक था वो सब करने लगना, ये जो सारा सहज संवेदना का प्रगटीकरण हुआ वो हमको करना है। क्योंकि Bharat Vikas Parishad समाज के प्रबुद्ध और समृद्ध व्यक्तियों का समूह है, संगठन है। प्रबुद्ध है इसलिए समझते हैं। ये बुद्धि नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता। वो प्रबुद्ध जन है, वो इन सब बातों को जानते हैं। मेरे भाषण के पहले हजारों बार आपने ये बातें पढ़ी सुनी होगी और आपने स्वयं हजारों बार बताई भी होंगी। घर में छोटे बच्चों को भी इन बातों को हम बताते हैं। हम जानते नहीं ऐसा है, ऐसा नहीं है, लेकिन बुद्धि से जो जानते हैं, मन से जो स्वीकार करते हैं, उसको कृति में लाने के लिए आदत करनी पड़ती है। शरीर की आदत बनती है, उस आदत को बदलना पड़ता है। अच्छा बनना यानी क्या, अच्छा बनना यानी क्या, बहुत से लोग जानते हैं, क्योंकि बताने वाले भी बहुत है, सदियों से बताते चले आ रहे हैं, आज भी बताने वाले हैं, कल भी रहेंगे। समझते तो हैं, सब लोग समझते हैं। लोगों को जिस भाषा में समझ में आता है उस भाषा में समझाने वाले हैं। और मन को भी अच्छा ही लगता है। मनुष्य की स्वाभाविक प्रवृत्ति अच्छे की तरफ होती है। ये बात अच्छी है इसलिए सबको अच्छी लगती है। अपने हाथ से हो ये सपना भी लोग देखते हैं।
परंतु ऐसा हो, इसलिए अपने शरीर का जो रूटीन बना है इतने वर्षों की आदत से, उसको बदलना पड़ता है। समय उसमें लगता है। कृति में ये सारा परिवर्तित होना अगर रुकता है तो यहाँ रुकता है। प्रतिष्ठा के झूठे पर्दे को फाड़ कर अपने शरीर को जिसकी आदत नहीं ऐसे परिश्रम में और वातावरण में भी ढालकर ये काम करना, ये करना पड़ता है। और ये करने का आदर्श हमारे पास डॉक्टर सूरज प्रकाश जी के रूप में है। उसका अनुकरण होना चाहिए, क्योंकि प्रबुद्ध जनों को ये बात समझ में आती है। दूसरी बात है, समृद्धि है, इसलिए साधन संपन्न है। साधन, आर्थिक संपन्नता यूं ही नहीं आई, उसके लिए परिश्रम किया है, संघर्षमय जीवन का अनुभव लिया है, तो कई बातों के उपाय भी हमको मालूम है। सामान्य आदमी सोच नहीं सकता, ऐसी बातें सोचकर हम ठीक कर सकते हैं, सामर्थ्य भी है। लेकिन उससे भी महत्व की बात है कि हमारे जैसे लोग समाज में ट्रेंड सेटर्स होते हैं। प्रसिद्ध होंगे हम नहीं होंगे, फैशन में हमारा नाम होगा नहीं होगा, परंतु समाज का नियम है। भगवत गीता में भगवान ने कहा है, यद्यदाचरति श्रेष्ठ तत्तदेवेतरो जना स यत् प्रमाणम कुरुते लोकस तदनुवर्तते। जो बड़े लोग हैं, श्रेष्ठ लोग हैं, वो जैसा आचरण करते हैं वैसा बाकी सारे लोग करते हैं। वो जो प्रमाण बना देता है, स्टैंडर्ड बना देता है, वैसे उसका अनुकरण बाकी लोग करते हैं, उसके अनुसार लोग चलते हैं। क्योंकि लोगों को बाकी बातें ध्यान में नहीं आती, तत्वज्ञान, विचार, सूझबूझ नहीं रहती, तो धर्म वगैरह ऐसी कई बड़ी बड़ी बातें नहीं जानते। ग्रंथों में ग्रंथ पढ़ने जाएंगे तो वो कंफ्यूज हो जाते, क्योंकि कई प्रकार की बातें, कभी-कभी उल्टी बातें भी मिलती है। अनेक लोग हैं, अनेक महान लोग हैं, अनेक लोगों ने लिखा है, अनेक लोगों ने बोला है, किस परिस्थिति में किसको, इसमें कुछ भेद हो जाता है बताने में। उपदेश एक ही रहता है लेकिन सुनाई अलग-अलग देता है, कभी-कभी विरोधी भी सुनाई देता है। और इसलिए सामान्य मनुष्य क्या कहता है, महाजनो ये न गतः स पंथा, बड़े लोग जैसे चलेंगे वैसे हम भी चलेंगे।
तो अपने देश के लोगों की लीक बनाने का काम हम चाहे न चाहे हम कर रहे हैं। और इसलिए स्वर्गीय डॉक्टर सूरज प्रकाश जी ने सोचा उस समय कि अपने समाज के प्रबुद्ध संपन्न वर्ग को एक दिशा मिलने की आवश्यकता है। उन्होंने उस समय क्या परिस्थिति देखी, ऐसा क्यों सोचा, ये मुझे मालूम नहीं। मैं उस समय बहुत छोटा था, इन बातों को नहीं समझता था, लेकिन उन्होंने ऐसा सोचा, कुछ देखा होगा इससे सोचा, और उन्होंने ये संगठन शुरू किया। अब दिखने में तो इसका स्वरूप कोई नया स्वरूप नहीं है, अलग अनोखा स्वरूप नहीं है। बाहर से दिखने पर लगता है कि जैसे रोटरी क्लब है, लायंस क्लब है, हमारा एक Bharat Vikas Parishad है। लेकिन डॉक्टर सूरज प्रकाश जी ने कैटेगोरिकली कहा है कि हम वो है वैसे हम और एक ऐसा नहीं है, क्योंकि हमको केवल सेवा करनी नहीं है, हमको लीक बनानी है। इसलिए बाहर जो करना है, लोगों के बारे में जो करना है वो तो करना है ही, लेकिन हमको कुछ होना है। अभी Bharat Vikas Parishad में चर्चा चलती है, Bharat के बनो, Bharat को मानो, Bharat को जानो। तो Bharat के बनो यहां से काम शुरू होता है, क्योंकि हमारा Bharat Vikas Parishad है। तो Bharat इस शब्द का भी एक विशिष्ट अर्थ है, विकास इस शब्द का भी Bharat के संदर्भ में एक विशिष्ट अर्थ है। विकास की कल्पना है Bharat की एक। क्या बाकी दुनिया में विकास किसको मानेंगे? तो भौतिक सुखों की प्रचुरता है, भरपूर है, और, और क्या पास में भरपूर धन है, और, और हाथ में कुछ ताकत है, पावर है, पावर मनी एंड प्लेजर, तो फिर सर्वांगीण सुख हो गया। लेकिन अपने यहाँ ऐसा नहीं है। अपने यहाँ कबीर महाराज जी ने कह दिया, ऊंचा भया तो क्या भया, जैसे ताल खजूर, पथिकन को छाया नहीं, फल लागे अति दूर। इसका मतलब मेरे या मेरे परिवार, अकेले परिवार के विकास में सच्ची विकास नहीं है।
क्योंकि मनुष्य उसके अंदर जो है सत्य, वो सारे विश्व का सत्य है, सारा विश्व उसी से निकलता है। तो मनुष्य का ये कर्तव्य है, उसको विचार दिया है, उसको समझदारी दी है। ये शक्ति अगर प्रकृति ने दी है जो बाकी किसी को नहीं दी, तो इसका मतलब है मनुष्य को इस प्रकृति को भी ठीक चलाना है, सारी मानवता को भी ठीक चलना है उसके लिए। तो यह उसका दायित्व बनता है। बैल पर कोई दायित्व नहीं है सृष्टि का, वो प्रकृति ने जैसा रखा वैसे काम करता है। शेर पर कोई दायित्व नहीं है, बकरी पर कोई दायित्व नहीं है, उन्होंने उनको जैसे प्रकृति ने निर्माण किया वैसे वो जन्म लेते हैं और पता नहीं रहता उनको क्यों आए इस दुनिया में, कैसे आए, आ, मर जाते हैं। तो ये भी पता नहीं उनको कब मरेंगे, कैसे मरेंगे। मरना है तो मरना है, जीना है तो जीना है। मर जन्म और मरण के बीच में प्रकृति भूख देती है, खाना काम है। प्रकृति प्रजा परिपोषण का एक प्रेरणा देती है, संख्या बढ़ाना है। आहार निद्रा भय मैथुनम च सामान्य में तत् पशुभिर नराणाम। मनुष्य भी बायोलॉजिकली एक एनिमल है, उसको भी यह सारा प्रकृति ने दिया है, लेकिन मनुष्य को विचार दिया है, बुद्धि दी, समझदारी दी, संवेदना दी। तो उसका काम है कि उसका उपयोग करके इस पशु के स्तर के जीवन से वो ऊपर उठे। कितना ऊपर उठे, इतना आगे, इतना आगे जिसका कोई छोर नहीं, जहां पूर्णता ही मर्यादा हो, सीमाओं की डोर नहीं। इतना आगे उसको बढ़ना है, बढ़ते रहना है। पशु से मानव, मानव से अतिमानव, अतिमानव से देवत्व, ऐसे आगे चलते रहना है। विकास का कोई अंत नहीं है, विकास अकेले का भी नहीं है, और विकास केवल भौतिक जगत का नहीं है, विकास अपने आंतरिक जगत का है। तो पढ़ना लिखना, कमाना, ओहदा पाना, ये ठीक है, ये, ये नकारा नहीं है, क्योंकि शरीर मन बुद्धि है तो उसके लिए जो आवश्यक है वो ठीक है, परंतु केवल उतना नहीं है। एक आईएएस अफसर छुट्टी पर गए, बाद में उन्होंने लिखा इस कहानी को। छुट्टी पर गए, जंगल देहात के इलाके में रहे, वहाँ गेस्ट हाउस था सरकारी, उसमें रहे, रोज़ घूमने के लिए जाना, जंगल की शोभा देखना, क्या क्या किया, तीन दिन आराम, जिसको रिलैक्स ऐसा कहते हैं, वैसे हो गए। तो लिखते वहाँ मुझे एक अनुभव आया, शाम को मैं टहल के पाँच साढ़े पाँच बजे वापस आ रहा था, एक पेड़ पे मैंने घोंसला देखा, वो एक बया नाम की चिड़िया रहती है, बड़ा सुंदर शंक्वाकृति घोंसला बनाती है और डोरवे भी रहता है उसको, तो दिखने में भी सुंदर रहता है, लोग अपने घरों में रखते हैं उसको। तो अब वो ऊंचा पेड़ पर था और ये सूट बूट में थे, सुपर क्लास वन अफसर थे, तो प्रतिष्ठा के भी विरुद्ध था, पेड़ पर वगैरह कैसे चढ़े। लेकिन एक गडरिए का बच्चा वहां था, अपनी बकरियां चराते चराते आया था। तो उसने कहा वो देख रहे हो क्या है? तो बोले हाँ भैया का घोंसला है। तो लो निकाल के दो। उसने कहा नहीं देता। मैंने कहा अरे मैं भैया एक रुपया दूंगा तुमको, निकाल के दो। तो बोले नहीं रुपया नहीं चाहिए। तो इन्होंने दाम बढ़ाया, दस रुपये तक गए, लेकिन वो तैयार ही नहीं। तो बोले क्यों, तुम आसानी से कर सकते हो, तुम्हारी आयु है ये सब करने की, कई बार तुम कर चुके भी होंगे, तो मैं दस रुपया देने के लिए तैयार हूं। बोले नहीं। क्यों? तो बोले आप शहर से आए हैं यहाँ। तो बोले हाँ आए हैं। तो कितने दिन रहेंगे? तो बोले परसों के दिन जाना है। तो बोले वहाँ आपकी राह देखते होंगे घर के लोग, अगर परसों के दिन राह देखेंगे, देर हो गई तो चिंता करेंगे। तो बोले हाँ वो तो है ही। तो बोले ये वो घोंसले में चिड़िया के बच्चे हैं, वो चिड़िया बाहर गई है, वो बच्चे भी उसकी राह देखते होंगे, अगर आप घर नहीं पहुंचे तो आपके घर में क्या होगा। तो आगे वो अफसर साहब उस लेख में लिखते, कहानी में लिखते हैं कि मुझे मेरे बहुत शिक्षित अफसर होने की लज्जा आई उस समय। विकास क्या है? अगर आप उस घोंसले में जो बच्चे चूजे हैं चिड़िया के, उनका दर्द समझ नहीं सकते तो आप मनुष्य कैसे हो, और वो भी शिक्षित मनुष्य कैसे हो, और वो भी जिम्मेवार मनुष्य कैसे हो, और वो भी साधन संपन्न मनुष्य कैसे हो आप। इस तरफ हमारे महाजनों का ध्यान आकर्षण करना और ऐसा वो बने वास्तव में समाज को जिनके पीछे जाना है, जिनके पीछे जाने से समाज को धर्म समझ में आएगा, समाज का कल्याण होगा, ऐसे महाजन बनना ये पहले करना पड़ता है। Bharat के बनो, क्योंकि Bharat इसी के लिए है। Bharat को जानना है तो Bharat का भूगोल, Bharat का इतिहास, ये सब जानना है, लेकिन Bharat का प्राण क्या है?
Bharat का प्राण है, उसने अस्तित्व में इस एक तत्व को देखा और ये समझा कि अनेक रूप धारण करके यह तत्व पूरे विश्व के रूप में हमारे सामने प्रकट होता है। दिखता अलग-अलग है, लेकिन वह है एक ही। और इसलिए मनुष्य का विकास यानी इस विश्व के साथ एकात्म तादात्म हो जाए। वो मनुष्य अपने यहाँ देखो, हमारे आठवीं पीढ़ी के पूर्वज कौन थे, ऐसा अगर मैं पूछूं तो बहुत कम लोग होंगे यहाँ मेरे सहित जो उसका उत्तर उत्तर दे सकेंगे। जरूरत नहीं है, भूल जाते हैं, मालूम भी नहीं रहता है। स्वामी विवेकानंद सब लोग जानते हैं। आपके रिश्तेदार थे क्या? नहीं, नहीं, रिश्तेदार नहीं थे। अच्छा, आपके गांव में आए होंगे कभी आपकी भेंट? अरे नहीं भाई, उनके मरने के बाद मैं जन्मा और हमारे गांव में वो कभी आए ही नहीं। अच्छा, तो क्या सांसद थे क्या? मंत्री? नहीं। वे भी विधायक रहे होंगे? नहीं नहीं, विधायक वगैरह नहीं। झड़पी में नहीं, ग्राम पंचायत में भी नहीं, वार्ड के भी नहीं। अच्छा अच्छा, पैसा? अरे पैसा कहाँ, उनकी बूढ़ी माताजी थी, उसका योगक्षेम खेतड़ी के महाराजा मनी ऑर्डर भेजते थे तब चलता था। कोई एक धेला नहीं कमाया, कहीं कोई प्रभाव नहीं, प्रभुता नहीं पाई, न रिश्ते के है न नाते के, न कभी देखा न कभी आए अपने इधर। हम क्यों जानते हैं उनको? हम इसलिए जानते हैं कि वो अपने लिए नहीं जिए, वो जिए ऐसे जिए स्वयं सारी मानवता के सामने एक उदाहरण बन गए। और ऐसा बनने के बाद भी उसका भी उपयोग उन्होंने अपने लिए नहीं किया। कामये दुख तप्तानाम प्राणिनाम आर्तिनाशनम, राजा रंतिदेव कहते, मुझे राज्य नहीं चाहिए, न तू अहम कामये राज्यम न स्वर्गम न अपुनर्भव, मोक्ष भी नहीं चाहिए। क्या एकमात्र इच्छा है? दुख तप्तानाम प्राणिनाम आर्तिनाशनम। यह Bharat है। स्वामी जी कहते थे, इस, इस Bharat को क्या करना है? हे Bharat, तुम्हारा जन्म इस विश्व में प्रभुता संपन्न होकर उपभोग करना, विश्व पर राज्य करना नहीं है। तुम काली माता के बलिवेदी पर खंबे से बांधे हुए पशु हो।
तुमको बलि जाना है मानवता के लिए, अपने लिए तुमको नहीं जीना है, दुनिया के लिए जीना है। ये Bharat है, वो Bharat के साथ हमको एकात्म होना है, तदात्म होना है, हमको Bharat बनना है और उस Bharat की नजर से विकास करना है। शरीर मन बुद्धि का विकास तो है ही, लेकिन उसके साथ साथ इस आत्मा का यानी आत्मीयता का विकास, अपनेपन के आधार पर सारी बातें चले। आज कैसे चलती है? आज के दुनिया के चलने के पीछे किस डायनामिक का, किस मैकेनिज्म का प्रयोग होता है? तो भाई दुनिया में लोग बहुत है, चाहिए बहुत, चाह बहुत है, साधन मर्यादित है। Ends are endless, means are limited, पहली बात है। और इसलिए there is a struggle, struggle for existence. और स्ट्रगल है तो फिर सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। तो जितनी आयु मिली है, क्योंकि शरीर मन बुद्धि ही है और कुछ है नहीं, तो उसको तृप्त करने वाले सारे उपभोग जितने ज़्यादा तुम प्राप्त कर सकते हो और जितने ज़्यादा दिन अपने आप को उपभोग करने में समर्थ रख सकते हो उतना करो, वही जीवन का सब कुछ है। बाद में क्या है पता नहीं। इस डायनेमिक्स पर दुनिया चलती है। इस डायनेमिक्स को बदलने का काम Bharat का है। इस डायनेमिक्स को बदलने का काम भारतवासियों का है। संपूर्ण दुनिया को इन सबको जोड़ने वाला तत्व देना है। संपूर्ण दुनिया के अर्थ कामों को नियंत्रित करने वाला, उसके उसके उद्यम को संतुलित करने वाला धर्म देना है। तब सारी दुनिया सुखी होगी। तब दुनिया विकास और पर्यावरण में कलह, विज्ञान और अध्यात्म में कलह, राजा और प्रजा में कलह, समाज और व्यक्ति में कलह, क्योंकि स्ट्रगल, संघर्ष से ही दुनिया आगे जाती है। सब लोग झगड़ा करो, झगड़े में जो दुर्बल है वो मर जाएंगे, फिर जो सबल है वो राज करेंगे। करते करते अंत में एक रहेगा, वो अकेलेपन में बोर होके मर जाएगा खुदकुशी करके, और क्या होगा। इसमें कोई भविष्य नहीं है। इसमें ऐसी भयंकर अनिश्चितता है जो हृदय को भयभीत कर देती है। Bharat आश्वस्त करता है, ऐसा नहीं है, इसके परे है जो कुछ है वो, ये दिखता है, इसमें से जाना है, इसको डी रिकॉग्नाइज मत करो, इसका भी रिकॉग्निशन करो, इसमें भी उद्यम करो, लेकिन ये ध्यान में रखकर करो कि वास्तविकता इसके परे है।
वो इन सब टूटे हुए धागों को जोड़ के रखती है, इसलिए दुनिया चल रही है। उसको ध्यान में रखकर जीवन जियो तो अविद्या और विद्या दोनों को प्राप्त करो। अविद्या से मृत्यु पर विजय और विद्या से अमरता प्राप्त करो। अविद्या मृत्युम तीर्थवा विद्ययामृतम अश्नुते। इस जीवन को जी के उसी जीवन की राह पर सबको चलाना है। Bharat Vikas Parishad का निर्माण डॉक्टर सूरज प्रकाश जी ने स्वयं ऐसा जीवन जी कर उसके अनुभव के आधार पर किया। स्वयं ऐसे लोगों को जोड़कर उनमें ये बोध जगाकर उनको कार्य प्रवृत्त किया। तो कार्य पद्धति की भी कई बातें उनकी अनुभव की बातें हैं, हमको सीखने लायक है, सारे समाज को सीखने लायक है, Bharat विकास परिषद को सीखना ही पड़ेगा। क्योंकि डॉक्टर सूरज प्रकाश जी देश के जीवन को जिस प्रकार का मोड़ देना चाहते थे, देश के महाजनों ने जिस प्रकार का उदाहरण रखना चाहिए उसके लिए और जिस प्रकार से काम करना चाहिए, उस तरीके का उदाहरण उन्होंने स्वयं रखा, उसके आधार पर उन्होंने कुछ बातें रखी। तो लोग अब डॉक्टर सूरज प्रकाश जी को हम नहीं देख सकेंगे, लेकिन Bharat Vikas Parishad को सब लोग देख रहे हैं। उनमें उस विचार का, उस व्यवहार का, उस कार्य पद्धति का प्रतिबिंब लोग देखना चाहेंगे और वो दिखाना Bharat Vikas Parishad का काम है। क्योंकि देश को आगे बढ़ना है। क्यों आगे बढ़ना है? क्या जरूर क्या है ये सब करने की देश का वगैरह वगैरह? तो देश का भाई प्रयोजन है। Bharat किस प्रयोजन से इस दुनिया में है? यूनान मिस्र रोमा सब मिट गए, जहां से कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी, ये क्यों हुआ? बाकी तो सब मिट गए। देखते देखते आक्रमणों की आंधी में सतहत्तर साल में स्पेन से साइबेरिया एक रंग में रंग गया। अभी भी उस आक्रमण के प्रभाव वहां मिलते हैं। कुछ देश तो सदा के लिए बदल गए। मिस्र का इजिप्त बन गया, पर्शिया का ईरान बन गया। अभी वापस जाने की राह बंद है उनके लिए, वो अपने मूल तक नहीं जा सकते। उन्हीं आक्रमणों को झेलकर देखते देखते तीन खंडों में राज्य, साम्राज्य पर सूर्यास्त नहीं होता, ऐसी कीर्ति जिनकी थी, कितने लोगों के और भूतकाल को उन्होंने मिटा दिया। आज वो अंधेरे में है, अपने पीछे देखते तो उनको अंधेरे ही दिखता है। उन सब आक्रमणों को झेल कर भी आज हम जिंदा है, हिंदुस्तान है। किस लिए है?
हमको ये दायित्व है दुनिया के जीवन में समय समय पर दुनिया को आवश्यकता रहेगी इस संतुलन को वापस लाने की। Bharat उठ रहा है, Bharat इसके लिए उठ रहा है, केवल महाशक्ति कहलाने के लिए नहीं उठ रहा है। Bharat को क्या करना है महाशक्ति बन के? आज जो महाशक्ति बन गए उन्होंने क्या किया? दुनिया पर डंडा चलाने के अतिरिक्त और बड़ी बड़ी सुनहली घोषणा के पीछे अपने स्वार्थ साधने के अतिरिक्त क्या किया? हमको नहीं बनना है वैसा, हम विश्वगुरु बनेंगे। सब बातों में, सब बातों में हमारा विक्रम रहेगा। आर्थिक बल देखो, सामरिक बल देखो, देश की मजबूती देखो, देश का प्रकृति पर्यावरण को देखो, सब बातों में दुनिया में हम नंबर वन रहेंगे। लेकिन सारी दुनिया हमारे जैसी बने, हम नहीं बनाए, वहां के लोग आकर देखे, सीखे और बनाए। एतद् देश प्रसूतस्य सकाशात् अग्रजन्मनात् स्वम स्वम चरित्रम शिक्षेरन पृथिव्याम सर्वमानव। सारी पृथ्वी से मानव आकर यहां अपने अपने चरित्र की शिक्षा लेकर जाएगा और अपनी प्रकृति के अनुसार, अपनी पूजा के अनुसार, अपनी भाषा के अनुसार, अपने भूगोल इतिहास के अनुसार इन शाश्वत तत्वों के आधार पर एक मानवतापूर्ण जीवन अपने देश में खड़ा करेगा। हम किसी को जीतेंगे नहीं, हम सबके हृदय जीतेंगे। इस प्रकार का निश्चय करके भारतवर्ष को उठना है। और भारतवर्ष को उठना है तो Bharat का विकास होना चाहिए। Bharat का विकास जिस परिषद को करना है उसको उस विकास का उदाहरण बनना चाहिए। इसलिए इस संगठन का काम चल रहा है। ये और गति से बढ़े और बढ़ते बढ़ते शीघ्र ही अपना गंतव्य प्राप्त कर ले, उसके लिए इसके सब कार्यकर्ताओं को डॉक्टर सूरज प्रकाश जी के जीवन का अनुकरण करने की बुद्धि हो, इसलिए जन्म शताब्दी मनाई गई, वो सुफल संपूर्ण हो, ऐसी शुभकामना आप सबको देता हुआ और कृतज्ञता व्यक्त करता हुआ मेरे चार शब्द समाप्त।
परम पूजनीय।